छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के लिए aam aadmi party पूरी तरह से तैयार है। आज CM kejriwal Chhattisgarh दौरे पर रहेंगे और जगदलपुर में रैली को संबोधित करेंगे। इस दौरान उनके साथ पंजाब के सीएम भगवंत मान भी साथ रहेंगे। आज आदिवासी और किसानों के लिए CM kejriwal कोई बड़ी घोषणा कर सकते हैं। बस्तर की 12 सीटों पर आपकी पैनी नजर है। जगदलपुर की रैली में प्रदेश की जनता को आपकी 10वीं गारंटी देंगे, जो खास तौर पर आदिवासी और किसानों पर फोकस होगा। जगदलपुर के लालबाग ग्राउंड में रैली को लेकर तमाम तैयारियां पूरी की जा चुकी हैं। तो मुख्यमंत्री arvind kejriwal Chhattisgarh विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। aam aadmi party भी तैयारी पूरी कर चुकी है। आज CM kejriwal पर रहेंगे और जगदलपुर में रैली को संबोधित करेंगे। आज बड़ी घोषणा छत्तीसगढ़ में कर सकते हैं और बड़ा ऐलान वो कर सकते हैं। इस दौरान उनके साथ पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी रहेंगे। आज आदिवासी और किसानों के लिए CM kejriwal कोई बड़ी घोषणा कर सकते हैं। और अधिक अपडेट के लिए हमारे संवाददाता बलराम पांडे हमारे साथ जुड़ गए। बलराम, देखिए, aam aadmi party अब पंजाब के बाद और हरियाणा के बाद छत्तीसगढ़ की तरफ रवाना हुई है। छत्तीसगढ़ में पूरी तरह से तैयार aam aadmi party नजर आ रही है और कोई बड़ा ऐलान आज मुख्यमंत्री kejriwal कर सकते हैं। क्या कुछ खास कार्यक्रम आज रहने वाला है मुख्यमंत्री का छत्तीसगढ़ में?
देखिए, आपको बता दें कि aam aadmi party लगातार छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान में अपना चुनावी बिगुल फूंक चुकी है। विधानसभा चुनाव को लेकर के aam aadmi party लगातार तैयारी कर रही है ताकि आने वाले दिनों में जो विधानसभा चुनाव है उसमें मजबूती के साथ aam aadmi party चुनाव लड़ सके। हालांकि आज arvind kejriwal Chhattisgarh के दौरे पर हैं। आज वो कई बड़े ऐलान कर सकते हैं, खास तौर से जो आदिवासी हैं, जो किसान हैं, उनके लिए कई गारंटियां दे सकते हैं और बता सकते हैं कि जिस तरीके से दिल्ली और पंजाब में उनकी सरकार काम कर रही है, उसी तरह से अगर छत्तीसगढ़ में उनकी सरकार बनती है तो वो किस तरह से काम करेंगे। लेकिन सवाल इस बात का है कि जब इंडिया गठबंधन में कांग्रेस और aam aadmi party एक साथ 2024 के चुनाव को लेकर के तैयारी कर रहे हैं, तो वहीं विधानसभा चुनाव में aam aadmi party और कांग्रेस दोनों आमने सामने होंगे। अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ पर कांग्रेस की सरकार है। ऐसे में aam aadmi party ने जिस तरह से चुनावी बिगुल फूंका है और खास तौर से अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में aam aadmi party ने अपने प्रत्याशियों की पहली लिस्ट भी जारी कर दी है। तो कहीं ना कहीं पूरी मजबूती के साथ aam aadmi party चुनाव लड़ती हुई नजर आ रही है। और आज जगदलपुर में एक जनसभा को संबोधित करेंगे arvind kejriwal और जनता को बताएंगे कि aam aadmi party अगर छत्तीसगढ़ में सरकार बनाती है तो किस तरीके से काम करेगी। और चुनाव से ठीक पहले आज arvind kejriwal जनता को कई गारंटियां भी दे सकते हैं कि किस तरीके से वो किसानों के लिए काम करेंगे, किस तरीके से वो आदिवासियों के लिए काम करेंगे, किस तरीके से वो शिक्षा पर काम करेंगे, किस तरीके से स्वास्थ्य पर काम करेंगे। तो तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें आज मंच से arvind kejriwal ऐलान कर सकते हैं।
बिल्कुल बलराम, जिस तरीके से आपने बताया कि कांग्रेस और aam aadmi party के बीच में थोड़ा सा टकराव जरूर हो सकता है, तो ऐसे में जिस तरीके से आज ऐलान किए जाएंगे छत्तीसगढ़ में aam aadmi party की तरफ से, मुख्यमंत्री arvind kejriwal की तरफ से, उसके बाद कांग्रेस का किस तरीके का रुख देखने को मिल सकेगा?
देखिए, आपको बताएं, चाहे राजस्थान हो चाहे छत्तीसगढ़ हो, इन सभी राज्यों में aam aadmi party पूरी मजबूती के साथ लड़ रही है और इन दोनों राज्यों में कांग्रेस की सरकार है। तो ऐसे में सीधा मुकाबला aam aadmi party का कांग्रेस से होगा। तो कहीं ना कहीं स्वाभाविक है कि कांग्रेस को दिक्कत तो होगी, लेकिन आप देखिए कि विधानसभा चुनाव में aam aadmi party और कांग्रेस आमने सामने होंगे और 2024 यानी लोकसभा के चुनाव में ये दोनों पार्टियां एक साथ चुनाव मैदान में उतरेंगी। तो अब देखने वाली बात ये होगी कि किस तरीके से विधानसभा चुनाव में दोनों पार्टियों की रणनीति रहती है, क्योंकि दोनों पार्टियां आमने सामने रहेंगी और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी चलेगा। क्योंकि अगर हम छत्तीसगढ़ में आज जनसभा की बात करें तो आज एक बड़ी जनसभा छत्तीसगढ़ में aam aadmi party की है और इस जनसभा को खुद aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal संबोधित करेंगे। तो स्वाभाविक है कि छत्तीसगढ़ सरकार पर निशाना साधेंगे और छत्तीसगढ़ में सरकार कांग्रेस की है, तो ऐसे में आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी इस चुनाव के दौरान देखने को मिलेगा। लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि दोनों लोग जो आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला है वो किस हद तक जाता है, क्योंकि 2024 के चुनाव में ये दोनों पार्टियां एक साथ मिलकर के लोकसभा का चुनाव लड़ेंगी। तो ये भी देखने वाली बात होगी कि किस पार्टी की किस तरीके की रणनीति रहती है इस विधानसभा चुनाव में।
बिल्कुल बलराम, देखिए ऐसे कई राज्य होंगे जहां पर तमाम पार्टियां जो है एक दूसरे के आमने सामने भी आएंगे। इंडिया गठबंधन से जुड़ी जो पार्टियां हैं वो एक दूसरे के आमने सामने आएंगी और यही बड़ी चुनौती होगी कि किस तरीके से उस गठबंधन को बरकरार रखा जाए किसी भी मतभेद के बिना। फिलहाल शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए।